हाँ भाई, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं, हम सब मिलकर चर्चा करेंगे जैन धर्म महावीर। जैन धर्म महावीर जीके जीएस का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कैसे कैसे क्वेश्चन इसमें बनते हैं सारा हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। दोस्तों देखना ना भूलें, बहुत ही अच्छा टॉपिक है। कोई भी आप एग्जाम में जाकर बैठ जाएं, इससे क्वेश्चन शायद नहीं बना तो किस्मत ही खराब रहता है उस एग्जाम का। ओके, तो दोस्तों ये टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से हम लोग करेंगे और वीडियो में बने रहें। पूरे वीडियो आपको देखना है भाई एवं बहनों, भाई एवं बहनों पूरा वीडियो देखकर जाना है, बीच में छोड़कर नहीं जाना है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं जैन धर्म महावीर धर्म के बारे में। ओके, तो आइए हम लोग चल, चलते हैं फर्स्ट पॉइंट से। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर एवं संस्थापक ऋषभदेव, ऋषभदेव थे, प्रतीक साढ़। अगला जो है ऋषभदेव पारसनाथ काशी के इक्ष्वाकु वंश के राजा अश्वसेन का पुत्र था। ओके, बाईसवें तीर्थकर अरिष्टनेमी प्रतीक शंख था इनका। तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ प्रतीक था इनका सांप। अगला जो पॉइंट है, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक महावीर माने जाते हैं। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर था, प्रतीक इनका सिंह था, सिंह। जैन धर्म के दूसरा तीर्थकर अजीतनाथ, अजीतनाथ प्रतीक इनका था हाथी, हाथी। महावीर का जन्म 540 बीसी कुंडलग्राम वैशाली बिहार में हुआ था। कुंडलग्राम वैशाली में पड़ता है और ये बिहार राज्य में है। महावीर का पिता siddharth, महावीर का पिता siddharth थे, ज्ञात्रिक कुल के प्रधान थे। महावीर की माता का नाम था त्रिशला, लिच्छवी गणराज्य प्रमुख की पुत्री थी। महावीर की पत्नी यशोदा, महावीर की पत्नी यशोदा थी और महावीर की पुत्री थी अनुजा, अनुजा प्रियदर्शना, प्रियदर्शना भी इसको कहते थे। महावीर का देखिए इस पॉइंट में, महावीर का प्रथम अनुयायी उसका दामाद जमाली था, जमाली दामाद, महावीर का दामाद। महावीर का बचपन का नाम वर्धमान था, वर्धमान। ओके, और 30 वर्ष की अवस्था में घर का त्याग किया था। महावीर ने 30 वर्ष के उम्र में घर का त्याग किए थे। ओके, और अगला पॉइंट है, 12 वर्ष की कठोर तपस्या के बाद जुम्बिक के समय, जुम्बिक याद रखें, जुम्बिक के समय ऋजुपालिका नदी के तट पर शाल वृक्ष के नीचे, साल वृक्ष याद रखें, साल वृक्ष बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नीचे कैवल्य की प्राप्ति हुई। कैवल्य। महावीर ने अपना प्रथम उपदेश राजगीर में दिया था, ये याद रखें, राजगीर। महावीर ने अपना उपदेश प्राकृतिक भाषा अर्धमगही, अर्धमगही में दिया था। ओके, भाषा में दिए थे। और महावीर अपने शिष्यों को 11 गणराज्य में विभाजित किया था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ग्यारह महा ग्यारह गणराज्य में।
प्रथम जैन सभा पाटलिपुत्र 322 बीसी स्थूलभद्र की अध्यक्षतमा अध्यक्षता में, अच्छा अध्यक्षता में, अध्यक्षता में, में इसमें एक ही में जुड़ गया है, सॉरी इसके लिए लिखा हुआ ठीक है, एक ही में जुड़ गया है, हुआ था। तथा शासक चंद्रगुप्त मौर्य और इसके सभा में जैन धर्म दो भागों में विभाजित हो गया। जैन धर्म दो भागों में विभाजित हो गया, किसमें किसमें? तो एक है श्वेतांबर, एक है दिगंबर। तो श्वेतांबर का मतलब क्या होता है उसको जान लेते हैं। जो सफ़ेद वस्त्र पहनता था, जो सफ़ेद वस्त्र पहनता था उसको बोलते थे श्वेतांबर। दिगंबर बोलते थे जो नग्न अवस्था में रहता था, नग्न अवस्था में रहता था उसको दिगंबर बोलते थे। और अगला जो पॉइंट है, जैन समुदाय के प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक स्थूल भद्र दिगंबर संप्रदाय के संस्थापक भद्रबाहु दक्षिण थे। संस्थापक थे भद्रबाहु दक्षिण और संस्थापक <clears throat> इसको याद रखें इस टाइप से, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैन धर्म ने अपने आध्यात्मिक विचारों के सांख्य दर्शन से ग्रहण किया। दूसरी जैन संगति वल्लभी गुजरात में क्षमा श्रवण की अध्यक्षता में हुआ। प्रथम जैन भिक्षु नरेश, भिक्षु नरेश दधिवाहन की पुत्री चंपा थी। जैन धर्म के त्रिरत्न, जैन धर्म के त्रिरत्न सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, याद रखें। ओके, त्रिरत्न है इनका। त्रिरत्न के अनुशीलन में पांच महाव्रत का पालन अनिवार्य था। कौन कौन था? पहला अहिंसा था, सत्यवचन था, अस्तेय था और चौथा था अप-, अपरिग्रह, अपरिग्रह था, पांचवा है ब्रह्मचर्य। ओके, तो आइए हम लोग जानते हैं इसके बारे में थोड़ा सा। जैन धर्म में ईश्वर की मान्यता नहीं है। पुनर्जन्म एवं कर्म में विश्वास था, कर्म में विश्वास था। जैन मठों को बसदी कहा जाता था, वसदी कहा जाता था। किस स्थान पर महावीर स्वामी की मृत्यु हुई? तो हुई थी पावापुरी में, राजगीर चार सौ अड़सठ बीसी में हुआ था, बीसी में। मल्ल राजा श्री स्तीपाल ने राजप्रसाद में स्वामी महावीर का निर्माण मृत्यु हुआ था, निर्माण मृत्यु हुआ था। जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? जैन साहित्य को कहा जाता है आगाम, आगम, आगम कहा जाता है, आगम, याद रखें आगम। बेल आइकन को जरूर से जरूर दबाएं दोस्तों, बेल आइकन को दबाएं जहां तक कि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेगा समय समय पर। ओके, तो अगला आइए, जैन ग्रंथ कल्प सूत्र की रचना किसने किया था? भाद्रबाहु ने किया था, भाद्रबाहु, याद रखें। महावीर स्वामी यति कब कहलाए? घर त्याग के बाद, घर त्यागे थे उसके बाद कहलाए थे। जैन धर्म का सबसे बड़ा केंद्र कहाँ था? चंपा नगरी में, चंपा नगरी, याद रखें। जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में किया गया था? प्रकृति और अर्धमगही में, प्रकृति और अर्धमगही। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान को कैवल्य कहा जाता है। पूर्ण ज्ञान जैसे ही हुआ उसको बोलेंगे हम लोग कैवल्य। और कलिंग राजा, अगला है कलिंग राजा खारवेल तथा अजातशत्रु का पुत्र उदयन जैन धर्म के अनुयायी थे, जैन धर्म के अनुयायी थे, याद रखें। ओके, जैनियों द्वारा शरीर को भूखा रखकर प्राण त्यागने प्राग त्यागने की विधि संलेखना, संलेखना कहा जाता है, संलेखना, संलेखना कहा जाता है, याद रखें संलेखना। जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत था अहिंसा। ओके, और जैन धर्म के तीर्थकर की जीवनी का उल्लेख कल्पसूत्र में किया गया है, कल्पसूत्र, कल्पसूत्र में किया गया है। कल्पसूत्र के रचयिता कौन थे? तो भाद्र बाहु, भाद्र बाहु थे, याद रखें। महावीर ने मगध नरेश बिंबिसार के शासनकाल में उपदेश दिया था, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैन धर्म में पांच महाव्रत भिक्षु के लिए अनिवार्य था। पांच व्रत: अहिंसा, सत्यवचन, अस्तेय, अपरिग्रह, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। तो जैन धर्म में ईश्वर में मान्यता नहीं है, तो हम जाने हैं थोड़ा सा। महावीर पूर्वजन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करते थे, कर्मवाद में विश्वास करते थे। ओके, जैन धर्म मानने वाला राजा कौन कौन था उसके बारे में जान लेते हैं। पहला थे चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल, अमोघवर्ष, अजातशत्रु का पुत्र उदयन था। ओके, अगला जो है खजुराहो में जैन मंदिर का निर्माण चंदेल शासकों द्वारा किया गया था, सही बात है। जैन धर्म में ऋषभ देव और अरिष्टनेमी का नामों का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है और अरिष्टनेमी को भगवान श्री कृष्ण के निकट का संबंधी माना जाता है। ओके, तो ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत याद रखें। तो दोस्तों ये था हम सब का जैन धर्म से रिलेटेड बहुत बहुत महत्वपूर्ण बातें जो हम लोगों ने, हम लोगों ने, हम लोगों ने बहुत अच्छी तरह से निभाए हैं। ये भी भी आई है, भी भी आई, देखिए यहाँ पे लिख दिए हैं, आप ध्यान रखें इसको, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी भी आई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में आपको आएगा। आप पूरा वीडियो देखें, आपको पता चल गया होगा। अच्छा लगा है तो ज़रूर से ज़रूर अपने दोस्तों मित्रों को शेयर करें, भाई एवं बहनों दबा कर शेयर करें भाई एवं बहनों, तभी मज़ा आएगा भाई एवं बहनों। चलिए नमस्कार भाई एवं बहनों, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।